bhagalpur में एक बार फिर से सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने के लिए असामाजिक तत्वों के मंसूबे पर जिला प्रशासन ने पानी फेर दिया। मामला ततारपुर थाना क्षेत्र के रामसर के गोकुल द्वार स्थित बजरंग बली मंदिर परिसर का है। रामसर के बजरंग बली मंदिर की मूर्ति को असामाजिक तत्वों ने क्षतिग्रस्त कर शांति सौहार्द बिगाड़ने का प्रयास किया। सुबह जब लोग पूजा पाठ करने के लिए पहुंचे तो मूर्ति को क्षतिग्रस्त देखा। घटना की सूचना मिलते ही सिटी डीएसपी अजय कुमार चौधरी कई थानों की पुलिस के साथ मौके पर पहुंचे और लोगों को समझा बुझाकर शांत कराया। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि रात में असामाजिक तत्वों ने बजरंगबली की मूर्ति को क्षतिग्रस्त किया। सुबह जब लोगों ने देखा तो इसकी सूचना स्थानीय पुलिस को दी। पुलिस आसपास के लगे सीसीटीवी कैमरे को खंगाल कर असामाजिक तत्वों की पहचान करने में जुटी है। वहीं एसडीएम धनंजय कुमार ने शहरवासियों से इस घटना को तूल न देते हुए शांति व सौहार्द बनाने की अपील की है।
रामसर में ये उर्दू बाज़ार के इलाके में एक मंदिर है छोटा सा अंदर गली में, उसमें मूर्ति को क्षतिग्रस्त किया गया है। तो जैसे ही सूचना मिली, यहाँ पे स्थानीय प्रशासन में थानाध्यक्ष हो या जिला शांति समिति के सभी सदस्य हों या फिर वार्ड पार्षद हो, सभी लोग यहाँ पे तुरंत 5 से 10 मिनट के अंदर आ गए। उन्होंने स्थिति से हम लोगों को भी अवगत कराया और हम लोग भी 10 से 15 मिनट में यहाँ पे आ गए। और जिसमें सिटी डीएसपी साहब हो या लाइन डीएसपी साहब हो, सब लोग यहाँ पे आ गए थे। और हम लोगों ने देखा थोड़ा सा मूर्ति को क्षतिग्रस्त किया गया है, अभी उसकी जांच चल रही है कि किन असामाजिक तत्वों द्वारा यह किया गया है और हम लोग उस पर कार्रवाई भी करेंगे। तत्कालीन अभी हम लोग यहाँ पे विधि व्यवस्था के दृष्टिकोण से हम लोगों ने डेपुटेशन कर दिया है। साथ ही साथ यहाँ पे एक शांति समिति की बैठक का आयोजन भी हम लोग कर रहे हैं ताकि स्थानीय लोग को यह समाचार चला जाए कि वैसी कोई समस्या नहीं है। और आसपास के लोगों का भी बहुत अच्छा सपोर्ट रहा है, सभी लोग बहुत शांतिपूर्वक हैं और उन्होंने विश्वास दिलाया है कि कोई भी ऐसी घटना को वो बड़ा स्वरूप नहीं होने देंगे। तो इसको देखते हुए हम लोग और थोड़ा सजग हैं और जितने भी शहर की मंदिर और मस्जिद है उस पर हम लोग और चौकसी बढ़ा रहे हैं। जितने भी थानाध्यक्ष हैं उनको निर्देश दे दिया गया है कि वो अपनी गश्ती गाड़ी को लगातार एक्टिव रखेंगे।
bhagalpur नगर निगम के माध्यम से पंचम राज्य वित्त आयोग जलापूर्ति मद योजना के अंतर्गत वार्ड संख्या 20 में 5,15,300 की राशि से प्याऊ का निर्माण कराया गया। इस प्याऊ का आज महापौर डॉक्टर वसुंधरा लाल के द्वारा उद्घाटन किया गया। महापौर ने कहा कि इस प्याऊ के उद्घाटन होने से यहां के लोगों को सुविधाएं मिलना शुरू हो जाएगी। ये प्याऊ काफी अच्छी तरीके से तैयार हुआ है। मौके पर उप महापौर डॉक्टर सलाउद्दीन हसन, वार्ड 20 के पार्षद सांदिल नंदिकेश, पार्षद निकेश कुमार, रंजीत कुमार सहित स्थानीय लोग मौजूद रहे।
हाँ, प्याऊ का उद्घाटन किए हैं अभी। ये वार्ड नंबर 20 में पड़ता है और ये पुराना ही जो भी थी ना, मैं पुराने निविदा का ही ये है, पंचम वित्त का है ये पियाऊ। और इसके अलावा और जो मेरे रीजन का, हम लोगों के रीजन का है, जो हम लोग आए हुए हैं, तो इसमें भी दो पियाऊ और लगना है, तो वो भी जल्दी ही लग जाएगा। और इसका पानी वानी सब हमने चेक कर लिया, वो बहुत अच्छा है। सारे यहाँ के जो जनता है 20 नंबर के और पार्षद हैं, मैं उनको बहुत बहुत बधाई देती हूँ। 20 नंबर के पार्षद सांडिल्य नंदिकेश को कि बहुत एक्टिव है, बहुत एनर्जेटिक है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। आगे वो अच्छा काम करते रहे, पूरी जनता को लेकर के, जनता क्या चाहती है, जनता के मन में क्या है, विश्वास जगाते हुए अपना काम अच्छे से करें।
bhagalpur की समाहरणालय स्थित समीक्षा भवन में वरीय पुलिस अधीक्षक आनंद कुमार की अध्यक्षता में क्राइम मीटिंग को लेकर कई बिंदुओं पर चर्चा हुई। इस बैठक में एसएसपी आनंद कुमार के अलावा कई वरीय पुलिस पदाधिकारी एवं सभी थानों के थाना अध्यक्ष उपस्थित थे। बैठक में मुख्य रूप से आगामी काली पूजा में शहर के कुल 90 मंदिरों पर विशेष ध्यान रखना, सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम करना और शोभा यात्रा को शांति व सौहार्द के साथ संपन्न कराने को लेकर कई अहम बिंदुओं पर वार्ता की गई। साथ ही सभी मेड़पतियों और शांति समिति के लोगों से शांति व अमन बनाकर इस त्यौहार को संपन्न कराने की अपील वरीय पुलिस अधीक्षक से की गई। वरीय पुलिस अधीक्षक ने बताया कि हर काली मंदिरों के पंडाल में सीसीटीवी कैमरे लगाए जा रहे हैं। हर थानों के थाना अध्यक्ष अपने क्षेत्र के मंदिरों पर विशेष ध्यान रखेंगे। वहीं शोभा यात्रा में सभी तरह के पुलिस बल एवं कुछ बाहर से विशेष पुलिस बल शांति व सौहार्द बनाने में सहायता करेंगे। दिनांक 10 नवंबर 2023 को धनतेरस के शुभ अवसर पर आपके शहर bhagalpur में शुभारंभ होने जा रहा है। आभूषणों की नए नए डिजाइनों के साथ गणपति ज्वेलर्स सोनापट्टी का सेकंड ब्रांच श्री गणपति ज्वेलर्स। सोने की गहनों की बनवाई पर 50% की छूट एवं हर खरीदारी पर निश्चित उपहार। विगत 20 सालों से आपकी सेवा में। तो आइए इस त्यौहार को बनाइए कुछ खास श्री गणपति ज्वेलर्स के साथ। हमारा पता है खरमनचक आबकारी गोदाम के निकट bhagalpur. हमारा मोबाइल नंबर है 9934453106 और 947076111103।
नमस्कार, मैं डॉक्टर अजय कुमार सिंह, अध्यक्ष जीवन जागृति सोसाइटी, समस्त देशवासियों को दीपावली, काली पूजा और आस्था के महापर्व छठ की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। पर्व खुशियों के लिए आता है, लेकिन असावधानियों के चलते पर्व के त्यौहार के उमंग में बाधा नहीं पड़ जाए, इसलिए सावधानी रखें। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पटाखों पर बैन किया गया है, देश हित में किया गया है, पॉल्यूशन के मद्देनजर किया गया है। हमारा कर्तव्य है कि इसका पालन करें।
साथ ही छठ में पानी के समीप हम लोग जाते हैं, महिलाओं बच्चों का विशेष ध्यान रखें, कोई दुर्घटना नहीं हो। जय हिंद, जय भारत।
मैं सुबोध कुमार शाश्वत प्रॉपर्टी की ओर से भागलपुर एवं बिहार वासियों को काली पूजा एवं छठ पूजा की ढेर सारे शुभकामना देता हूं। मां लक्ष्मी आप सभी के घर आवे, पधारे और सुख समृद्धि आप लोग को दें। जय मां लक्ष्मी, जय मां छठी।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सीपी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलंब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
धनतेरस के शुभ अवसर पर भागलपुर के मुंदी चक में होम अप्लायंसेस के भव्य शोरूम इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड का फीता काटकर एवं नारियल फोड़कर उद्घाटन किया गया। इस शोरूम में सभी ब्रांडेड कंपनियों के LED TV, fridge, washing machine, battery, mixer grinder सहित सभी प्रकार के होम अप्लायंसेस की विशाल रेंज उपलब्ध है। साथ ही यहाँ सभी कंपनियों के मोबाइल फोन भी मिल रहे हैं। उद्घाटन के साथ ही दुकान में खरीदारी करने वाले ग्राहकों की भीड़ उमड़ पड़ी। ग्राहक यहां मिल रहे भारी छूट से गदगद दिखे।
आज धनतेरस पे मैंने फोल्ड 5 का परचेजिंग किया है और ये न्यू शॉप खुला है जीसी बनर्जी रोड में, इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड। मैंने देखा यहाँ पे जाना, बहुत अच्छा ऑफर था यहाँ पे और बहुत ही अच्छे रेट में मुझे ये फ़ोन यहाँ पे दिया गया है, साथ ही मुझे गिफ्ट भी दिया गया है।
उद्घाटन के मौके पर पहुंचे ग्राहक यहां मिल रहे ऑफर और छूट से काफी गदगद दिखे और कई सामानों को परचेज करते दिखे। ग्राहकों ने कहा कि हमारे मोहल्ले में इस तरह के स्टोर की सख्त जरूरत थी और इस स्टोर के खुल जाने से वो जरूरत अब पूरी हो गई। अब हम लोगों को मुख्य बाजार जाने की जरूरत नहीं है, अब अपने मोहल्ले में ही हम लोगों को सभी चीजें उपलब्ध हो जाएगी। वहीं शोरूम के प्रोपराइटर नीरज कुमार ने बताया कि मुंदीचक मोहल्ले में इस तरह का पहला शोरूम है जहां हर ब्रांडेड कंपनियों के सभी रेंज के प्रोडक्ट एक छत के नीचे ग्राहकों को उपलब्ध हैं और अब उन्हें ये सामान लेने के लिए बाजार जाने की जरूरत नहीं, बल्कि अब उनके मोहल्ले में ही सभी ब्रांडेड सामान वो भी बाजार से कम कीमत पर मिल जाएंगे। साथ ही यहाँ ग्राहकों को हर कंपनी के मोबाइल फोन और एसेसरीज भी मिल जाएंगे। धनतेरस के शुभ अवसर पर शॉप का उद्घाटन किया गया है और धनतेरस और दीपावली को लेकर यहाँ ग्राहकों को भारी छूट और गिफ्ट दिए जा रहे हैं।
हमारे नए एक स्टोर का ओपनिंग हुआ है। इसमें घर में उपयोग होने वाले सारे सामान का इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट हमारे यहाँ सारे प्रकार का सेल हो रहे हैं, ठीक है। साथ में मोबाइल भी सारे ब्रांड का अवेलेबल है। हमारा जो लीडिंग ब्रांड है, ठीक है, सैमसंग है, आईफोन है, ओप्पो है, वीवो है, रियलमी है, लावा है, इंटैक्स है, कार्बन है, ठीक है, वन प्लस है, ये सारे मोबाइल को हमारे यहाँ पे सेल होता है। और सारे कंपनी का फ्रिज है, वॉशिंग मशीन है, एसी है, टीवी है, गीज़र है, बैटरी है, इन्वर्टर है, जो भी घर में इलेक्ट्रॉनिक सामान यूज होता है वो सारा सुविधा देखते हुए हम लोग यहाँ पे मतलब लाए हुए हैं, ठीक है। bhagalpur वासियों से हमारा विनम्र निवेदन है कि एक बार हमारे स्टोर पे ज़रूर विजिट करें, ठीक है। हमारा पहले से वेबसाइट सैमसंग सर्विस सेंटर में पहले से चला रहा था, ठीक है, और कस्टमर का रिक्वायरमेंट को देखते हुए मैंने ये स्टोर को यहाँ पे डाला, ठीक है। इस रोड में कोई भी एक स्टोर नहीं था। इस रोड के लोगों ने भी बताया कि इस रोड में एक स्टोर होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने इस लोगों के मतलब सुविधा को देखते हुए, रिक्वायरमेंट को देखते हुए मैंने एक अपना स्टोर यहाँ पे डाला। हमारा स्टोर का नाम इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड है, जो कि जीसी बनर्जी रोड में स्थित है, ठीक है, सैमसंग सर्विस सेंटर के जस्ट अपोजिट। साथ में क्या है ना कि कस्टमर को हम EMI पे भी देते हैं। हमारे यहाँ Samsung finance, Bajaj finance, TVS finance और HDB finance, ये सारे फाइनेंस की सुविधा है, ठीक है। और कस्टमर को विशेष प्रकार को उपहार भी दिया जा रहा है आज के खरीदारी पे।
उद्घाटन के मौके पर पहुंचे ग्राहक ने बताया कि मैं यहां सिर्फ सामान देखने आया था, लेकिन मुझे एक मोबाइल पसंद आ गया जो काफी कम कीमत पर मुझे मिल रहा था, तो मैंने वो मोबाइल परचेज कर लिया।
आज नया दुकान का ओपनिंग हुआ है। यहाँ घर का हर चीज़ जो सुविधा के लिए है, फ्रिज हो, वॉशिंग मशीन हो, मोबाइल हो, इन्वर्टर हो, जूसर मिक्सर ग्राइंडर हो, सारा चीज़ मिलता है। हम भी आए थे तो एक मोबाइल बड़े सस्ते में लेके और मार्केट से सस्ते प्राइस में मिला। मैं बहुत खुश हूँ कि हमारे शहर के बीचों बीच मोहल्ले में एक दुकान का ऐसा ओपनिंग हुआ है जो कम कीमत पर अच्छे सामान मुहैया करा रही है।
तो अगर आप भी धनतेरस की शुभ अवसर पर होम अप्लायंसेस या फिर मोबाइल या फिर बैटरी की खरीदारी करना चाहते हैं तो मुंदी चक जेसी बनर्जी रोड स्थित राजभोग मिठाई के बगल में सैमसंग स्टोर के पास आकर शॉपिंग कर सकते हैं और शानदार छूट का लाभ उठा सकते हैं। धनतेरस के शुभ अवसर पर bhagalpur के खरमन चक स्थित श्री गणपति ज्वेलर्स के दूसरे ब्रांच का भव्य उद्घाटन हो गया। उद्घाटन के उपलक्ष्य पर गणपति ज्वेलर्स में ग्राहकों की काफी भीड़ देखी जा रही है। इस दुकान में सोने, चांदी, हीरे के जेवरात उपलब्ध हैं। उद्घाटन के मौके पर प्रतिष्ठान के प्रोपराइटर जितेंद्र वर्मा ने कहा कि यह हमारा दूसरा ब्रांच है। इस ब्रांच को खोलने का मेन मकसद था कि भीड़ भरे इलाके से हटकर दुकान खोले, जहां पर पार्किंग की सुविधा भी ग्राहकों को मिले। उद्घाटन के मौके पर शॉपिंग करने वालों के लिए ऑफर्स भी यहां उपलब्ध है। गणपति ज्वेलर्स में उचित मूल्य में जेवरात की खरीदारी कर सकते हैं। इस नए शोरूम के उद्घाटन पर बिहार श्रम आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कांत मिश्रा, भाजपा के पूर्व जिला अध्यक्ष रोहित वर्मा, भाजपा के मीडिया पैनलिस्ट प्रीति शेखर, मुकेश हरी, पुष्पा देवी, किरण वर्मा, नीरज वर्मा, विनीत वर्मा, जेपी सुगंध, महेश शर्मा सहित शहर के कई गण्यमान्य लोग मौजूद रहे।
आज उद्घाटन है, मैं सबको बधाई देता हूँ धनतेरस के शुभ अवसर पर। मेरे जो जितने भी कस्टमर है दुकान के, और मैं पूरे शहर के लोगों को बधाई देता हूँ। हमने एक नई ब्रांच चालू की है। पार्किंग की असुविधा थी हम लोगों की, पहले से ऑलरेडी सोनापट्टी में ज्वेलर्स की शॉप है, लेकिन वहाँ क्या कि पार्किंग का सुविधा होने के कारण हम लोगों ने यहाँ पर चालू की है और ये बृहद रूप में चालू किया है काम हमने। और नए नए कलेक्शन लाए ज्वेलरी के, लाइट वेट ज्वेलरी है, हैवी वेट ज्वेलरी है, राजकोट ज्वेलरी है, बॉम्बे ज्वेलरी है, इटालियन ज्वेलरी है। मैं सभी शहर के लोगों से अपील करता हूँ, वो एक बार हमारी ज्वेलर्स में आइए और हम लोगों को मौका दीजिए, और पूरी विश्वास और शुद्धता की गारंटी हमारी पहचान है। कस्टमर का हम लोगों को प्यार मिला तभी जाकर हम लोगों ने ये ब्रांच आज चालू की है। उन लोगों के प्यार और भरोसे के कारण ही हम लोग ये जो आज इस ब्रांच को चालू कर पाए हैं, और आगे भी उन लोगों का भरोसा और विश्वास बना रहेगा, मेरा ये मानना है।
के उद्घाटन के अवसर पर हम सभी लोग यहाँ सम्मिलित हुए। इसके लिए गणपति ज्वेलर्स और इसके व्यवस्थापक जितेंद्र वर्मा जी को हम लोगों की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। bhagalpur में व्यवसाय के क्षेत्र में यह परिवार काफ़ी उत्कृष्ट काम कर रहा है और इस व्यवसाय में ईमानदारी की भी बहुत ज़रूरत है और हम लोग ऐसी शुभकामनाएं देते हैं कि गणपति ज्वेलर्स का प्रतिष्ठान यह दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करे, आगे बढ़े और व्यवसाय के क्षेत्र में अपना नाम स्थापित करे।
बच्चे को यही आशीर्वाद दूँ, बड़े बूढ़ों का सबको मान सम्मान और आशीर्वाद लो बस गणपति ज्वेलर्स में।
उद्घाटन हुआ, यहाँ कलेक्शन कैसा लगा?
बहुत अच्छा है सर, हम चांदी के सिक्का लिए हैं और भी आएंगे तो और फिर ले जाएंगे।
गणपति माए कैसा कलेक्शन लगा या ये बताइए।
बहुत अच्छा है सर।
सिक्का खरीदे हैं गोल्ड का और डायमंड का बहुत अच्छा कलेक्शन है और हमको एक रिंग पसंद आया और हमने खरीदा।
क्या मान्यता है आज का खरीदारी में?
धनतेरस में मान्यता है कि कुछ खरीदना चाहिए, सोना या कुछ भी धनतेरस का, इससे हाँ अंगूठी खरीदे।
अंगूठी खरीदे आप?
bhagalpur में धनतेरस के अवसर पर बाजार में रौनक दिखी। खरीदारी करने वालों की बाजारों में भीड़ उमड़ती रही। बढ़ती महंगाई के बावजूद सोने चांदी की दुकानों से लेकर मोटरसाइकिल, कार एवं बर्तनों की दुकानों में खचाखच भीड़ भरी दिखी। वहीं सुरक्षा को लेकर प्रशासन काफी चौकस दिखी। हर चौक चौराहों पर पुलिस बल तैनात रही। हर व्यवसाय के दुकानदार इस बार के बाजार से काफी खुश दिखे। धनतेरस पर नया बर्तन घर लाने की परंपरा है। धनतेरस को लेकर छोटे बड़े सभी बाजार सज गए। वहीं बर्तन की दुकानों में स्टेनलेस स्टील से कहीं ज्यादा चमक बिखेरती रही पीतल क्रॉकरी के बर्तन। लोग इसकी जमकर खरीदारी करते दिखे। वहीं इलेक्ट्रॉनिक सामान की दुकानों में भी लोगों की भीड़ उमड़ी रही। कारोबारियों की माने तो इस साल ग्राहकों में त्योहार को लेकर जबरदस्त उत्साह है। इस बार स्टील के बर्तन के साथ साथ पीतल के बर्तनों का भी डिमांड काफी देखा गया। कुल मिलाकर bhagalpur में करोड़ों रुपए की खरीदारी लोगों ने की।
और हमको एक रिंग पसंद आया और हमने खरीदा।
क्या मान्यता है आज का खरीदारी में?
धनतेरस में मान्यता है कि कुछ खरीदना चाहिए, सोना या कुछ भी धनतेरस का।
बहुत अच्छा है सर, हम चांदी से कर लिए हैं और भी आएंगे तो और फिर ले जाएंगे।
दुकानों का रुझान, कस्टमर का रुझान जो काफ़ी अच्छा है। प्लस क्या नाम है, सारे मार्केट में जो है एक रौनक धनतेरस की जो होती है वो बहुत ही अच्छा है। सुबह से कस्टमर को लगातार जो है भीड़ दुकान में लगे हुई रही है। लोग जो है मोबाइल आ रहे हैं, अपनी पसंद के ले रहे हैं। ओप्पो, वीवो, सैमसंग, काफ़ी कंपनी के फ़ोन हमारे यहाँ भी अवेलेबल है, मार्केट में भी अवेलेबल है। लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं। अच्छा रहा है धनतेरस। पिछले धनतेरस इस धनतेरस जो है कुछ बेटर है, क्योंकि अब लोग जो है ऑनलाइन से ऑफलाइन की ओर भाग रहे हैं, तो इस बार मार्केट हम लोग का बहुत अच्छा है।
एसकेपी विद्या बिहार के प्रांगण में प्रथम वर्ग से दसम वर्ग के विद्यार्थियों के लिए विभिन्न कलात्मक प्रतियोगिताओं का आयोजन हुआ, जिसमें वर्ग प्रथम से पंचम वर्ग तक के विद्यार्थियों ने कलाकृतियां बनाई। उनके द्वारा वॉल मेकिंग, तोरण मेकिंग, दिया मेकिंग, दिया सजावट और पोल सजावट की कलाकृतियों को तैयार किया गया। वर्ग षष्ठ से लेकर दसम तक की छात्राओं ने विद्यालय प्रांगण में उत्कृष्ट और कलात्मक रंगोलियां बनाई, जिसमें अशोक आश्रम की छात्रों की रंगोली को प्रथम, वीर कुंवर सिंह आश्रम की छात्राओं को द्वितीय और देश रत्न आश्रम की छात्राओं की रंगोली को तृतीय स्थान प्राप्त हुआ। इस अवसर पर विद्यालय के कार्यपालक निदेशक रणविजय प्रसाद सिंह, प्रबंध निदेशिका शोभा सिंह, शैक्षणिक निदेशिका विनीता सिंह, सचिव मणिकांत विक्रम एवं प्रचार सीडी सिंह, विद्यालय प्रबंधन समिति के प्रशांत विक्रम, अभिषेक सिंह ने विद्यार्थियों की रचनात्मक और कलात्मक प्रतिभा को देखकर प्रसन्नता व्यक्त की। bhagalpur के सैंडिस कंपाउंड एरोबिक्स स्थल पर मां आनंदी संस्थान की ओर से दीपोत्सव कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत मां आनंदी संस्थान के सदस्यों द्वारा गणेश वंदना से की गई। तत्पश्चात संस्था की महिलाओं ने भारत का मानचित्र बनाकर गोबर से बने हुए 101 दीप जलाकर सजाया और सैकड़ों गरीब जरूरतमंद लोगों के बीच दिया और मिठाई का वितरण किया गया। मौके पर मां आनंदी संस्थान की संस्थापिका प्रिया सोनी ने कहा कि इस दिवाली उत्सव को हम लोग स्वदेशी दिया जलाकर मनाएं, चाइनीज झालर, लाइट और पटाखे का उपयोग न करें, जिससे कि हमारा पर्यावरण स्वच्छ होगा, तभी हमारा ग्रीन और क्लीन भारतवर्ष रहेगा।